सल्मान के सीक्रेट बर्थडे प्लान का हुआ खुलासा जाने कैसे जन्म दिन मनाएंगे दबंग खान बॉलिवुड अभिनेता सल्मान खान फिल्म दबंग टीन को लेकर सुर्खियों में बने हुए हैं वैसे दिसंबर सल्मान खान के लिए सिर्फ एक दो नहीं बलकि तीन मालनों में खास है दिसंबर में एक तरफ जहां दबंग तीन रिलीज हो रही है तो वहीं सल्मान का जन्म दिन भी दिसंबर में ही आता है इसके साथ ही ऐसी उम्मीद भी लगाई जा रही है कि सलमान की बेहन और फिता दिसंबर में ही दुबारा माँब बन सकती है दरसल 27 डिस्बनर को सलमान अपना 54 जन्म दिन मनाएंगे हर बार उनके जन्म दिन के पहले से ही उनके फैंस उनके बर्थडे की तैयारी शुरू कर देते हैं एक तरफ जहां सलमान सोशल मीडिया पर ट्रेन करने लगते हैं तो वहीं दूसरी और उनके बर्थडे प्लान सामने आने लगते हैं लेकिन इस बार सलमान ने खुद ही अपना बर्थडे प्लान रिवील कर दिया है। दबंग टीन के प्रमोशन के दौरान सलमान खान ने बर्थडे प्लान को लेकर एक इंटर्व्यू में कहा, मेरे बर्थडे के लिए कोई प्लान नहीं है, मेरी बेहन अर्पिता प्रगनेंट है, तो मैं अपना पूरा टाइम उसी के साथ स्पेंड करूंगा बता दे कि सलमान खान की बेहन अर्पिता की आयूश शर्मा से शादी हुई थी, दोनों का एक बेटा आहिल है, वैसे कुछ वक्त पहले ऐसी भी खबरें सामने आई थी कि अर्पिता सलमान को स्पेशल बर्थडे गिफ्ट देने वाली है, कहा जा रहा है कि अर्पिता और आयूश शर्मा ने सी सेक्शन डिलिवरी के लिए 27 दिसम्बर का दिन चुना है, हाला कि इस पर किसी भी तरह की कोई आधिकारिक पुष्टी नहीं हुई है, लेकिन अगर ये सच है तो सलमान का जन्म दिन वकाई काफी खास हो जाएगा, बात सलमान खान के करियर की करें तो सलमान खान अपकमिंग फिल्म दबंग तीन है, फिल्म में सलमान के साथ सुनाक्शी सिनहा, साई मांजरे करो और अरबाज खान नजराएंगे, वहीं 2020 में सलमान की फिल्म राद है, योर मोस्ट वांडेट भाई रिलीज होगी, फिल्म में सलमान के साथ दिशापाटनी नजराएंगी,